Hello everyone, welcome to IQ world. दोस्तों, जैसा कि मैंने आप लोगों को दिन में ही बता दिया था कि आज रात को मैं आप लोगों को हमारे बहुत सारे फ्रेंड्स लोग हैं उन लोगों से मिलाऊंगा। सारे B B S S C C G L three complete किए हुए हैं और अभी ऑडिटर के पोस्ट पे डिपार्टमेंट में ट्रेनिंग कर रहे हैं। तो अ, सभी से हम लोग स्ट्रेटजी जानेंगे और कैसे तैयारी किए थे, कितना मेहनत किए थे और और भी बहुत बातें जानेंगे। वो लोग बताएंगे अपना अपना कहानी सब लोग। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को सब सभी लोगों का नाम बता देता हूँ। हमारे सामने शशांक सर हैं, राहुल सर हैं, फिर रवि सर हो गए, फिर पीछे Golu sir, JP sir, Jitendra sir और हमारे बगल में राजन सर हैं। तो सभी लोग काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं और अपने अपने जो भी इनकी स्ट्रेटजी रही है तैयारी की, सभी लोग अपना शेयर करेंगे। सबसे पहले हम शशांक सर से जानना चाहेंगे, काफ़ी अनुभवी हैं सर, तो बताएंगे सर अपने बारे में।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी और IQ WORLD से आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल रही होगी। मेरा नाम शशांक है और मैं अभी ऑडिटर पोस्ट पे सिलेक्ट हुआ हूँ और विपार्ट में हम लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं। आ, रही बात B S S C C G L two inter स्तरीय, हाँ, उसके रिगार्डिंग हम लोग बात कर रहे हैं।
इंटर स्तरीय
तो उसकी सिलेबस, उसकी तैयारी के बारे में मैं यही आपको लोग सलाह दूंगा कि आप लोग सिलेबस को अच्छी तरीके से जानें। उसमें सबसे ज़्यादा जो मार्किंग एरिया है, जहाँ से आप मार्क्स गेन कर सकते हैं, वो है रीजनिंग और मैथमेटिक्स। ये पचहत्तर नंबर जो है, पचहत्तर क्वेश्चन, पचहत्तर क्वेश्चन में आपको any how seventy plus score करना ही है सिलेक्शन के लिए। अगर सेवेंटी प्लस नहीं कर सकते हैं तो sixty five any how girls के लिए मैं सिक्सटी फाइव रखता हूँ, तो उससे ज़्यादा आपको एनी how score करना है। दूसरा सेक्शन जो है साइंस है। साइंस के लिए आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करें वो ज़्यादा सही होगा और अपनी कमजोरियों पे ध्यान दें। अक्सर हम लोग क्या करते हैं कि अपनी कमजोरी को नहीं देखते हैं, जो भी हमारे सामने आता है, जो हमको इजी प्रश्न लगता है उसको ज़्यादा अच्छे से पढ़ते हैं और उसी पे ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं। लेकिन ऐसी गलती नहीं करनी है आप लोगों को। आप लोग अपना कमजोरी को देखें और उस पर मेहनत करें और उसको बेहतर करने का प्रयास करें। दूसरा सेक्शन हो जाता है करंट अफेयर्स। तो करंट अफेयर्स के लिए आप डेली अपडेट रहे। तीन तरीक़ा से आप करंट अफेयर्स की तैयारी कर सकते हैं। एक डेली बेसिस पे कर सकते हैं। पर डे जो करंट अफेयर्स होता है उसको दस क्वेश्चन के फॉर्मेट में बहुत सारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा और बहुत सारे यूट्यूब भी बताते हैं, तो दस क्वेश्चन वाले फॉलो करें। फिर आप मंथली सेक्शन में जाइए और एग्जाम टाइम में आप जल्दी से रिवीजन करने के लिए बहुत सारे मैगजीन जो आते हैं उसको आप कर सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है, एग्ज़ाम टाइम में आप जितना ज़्यादा सेट प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा मार्केट में जो भी सेट अवेलेबल है उसको आप बेधड़क लगाइए। एक बार लगाइए, दो बार लगाइए, तीन बार लगाइए, कोई नुकसान नहीं होगा। जितना भी आप लगाइएगा इस एग्ज़ाम में नहीं तो अगले एग्ज़ाम में भी फ़ायदा ज़रूर करेगा। तो मेरी स्ट्रेटजी यही रही थी। होप आप लोग भी इसी को फॉलो करेंगे और आगे आप लोग भी इस ड्रेस में एक साथ मिलेंगे। चलिए,
Thank you sir, thank you sir.
अभी सर आगे अभी आप क्या चीज़ का तैयारी कर रहे हैं?
हाँ, अभी तो मैं एडिट ऑडिटर पोस्ट पे सिलेक्ट हुआ हूँ। आगे की मेरी स्ट्रेटजी बीपीएससी की रही है और हमारे ये सारे ग्रुप हैं, हम लोग अभी से ही प्लान बना लिए कि हम लोग आगे बीपीएससी की तैयारी किस प्रकार से करेंगे। तो आप लोग भी ग्रुप स्टडी कर सकते हैं, ग्रुप स्टडी से काफ़ी फ़ायदा होगा और आगे के प्रॉपर प्लानिंग के तहत तैयारी करेंगे तो निश्चित रूप से ही सफल होंगे और आगे हम लोग के साथ ही मिलेंगे। चलिए।
थैंक यू सर समय देने के लिए। अब हम लोग बात करना चाहेंगे राजन सर से। काफ़ी एक्सपीरियंस्ड है राजन सर और बहुत सारे एग्ज़ाम ये भी क्रैक किए हुए हैं। तो राजन सर बताइए अपने बारे में कुछ।
सबसे पहले मैं नीरज जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इन्होंने अपने चैनल के माध्यम से हम लोग को यहाँ बुलाए। इनके चैनल का नाम है IQ world. इनका मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। इनका मैं वीडियो लगभग जो भी मतलब इन्होंने डाले हैं, लगभग मैंने सभी देखा। मैंने इन, इनके रूल को भी फॉलो किया। उसके बाद मैंने पढ़ने की जो जो अथी बनाई, जो मेरा अपना तरीका है, ठीक है? तो उसमें मैंने क्या किया कि जो भी बुक थे मेरे, जैसे मैं दृष्टि दृष्टि का ही बुक मैंने पढ़ा तो उसको मैंने लगातार पढ़ते रहा, साइंस का अलग, उसके बाद जीके का अलग, ठीक है? और लगभग ये काम मैंने लगभग सिक्स मंथ कंटिन्यू यही काम किया, ठीक है? उसके बाद बात रही करंट अफेयर की तो करंट अफेयर मैंने पर डे वाला, उसके बाद एडुटेरिया हो या फिर एसपीडी हो, सबको मैंने देखते ही रहा। उसके बाद ज़्यादा मेरा फोकस था मैथ और रीजनिंग का, क्योंकि वो पर्सन जो है वो मार्क्स दे के जाता है और क्वालिफाई कराने में सबसे बड़ा योगदान वही उसी का रहता है, ठीक है? और इसके अलावा मैंने रेलवे का गुड्स गार्ड और टीचर वाले नाइन्थ टेंथ का भी एग्ज़ाम निकाला मैंने, ठीक है? तो उसमें मैंने अनुभव किया कि कोई भी जो स्टूडेंट है वो मात कहाँ खाते हैं, ठीक है? तो लगभग इजी क्वेश्चन को गलती करके चलाते हैं, टफ वाले क्वेश्चन वो तो बना ही लेते हैं, लेकिन इजी क्वेश्चन जो जानते हुए हैं उसको ही मिस्टेक कर देते हैं। तो उस पर थोड़ा फोकस किया जाए, एसपीडी हो, एसपीडी को रनिंग लाने के लिए एसपीडी जो है फॉलो करना है। Thank you.
लूसेंट पढ़े थे सर आप?
मैं सर मैंने एक बार लूसेंट पढ़ा, उसके बाद मैंने दृष्टि ही जो है फॉलो करना स्टार्ट कर दिया।
Okay sir, thank you sir. और अभी आप आगे तैयारी कर रहे हैं?
हाँ कर रहे हैं, बीपीएससी का मैं देख रहा हूँ। मैंने सड़सठवीं और अड़सठवीं बीपीएससी दिया, इसका पीटी मैंने निकाला, मेंस हम नहीं दे पाए, उसमें मेरा सेहत सेहत खराब हो चुका था, इसलिए हम नहीं दे पाए। और आगे देख रहे हैं, आगे हम जो भी है अपना टीम के साथ जो है बीपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ।
Okay sir, thank you sir.
Thank you.
अब हम लोग बात करेंगे जितेंद्र सर से। काफ़ी मुस्कुरा रहे हैं सर <laughs> और ये हमारे भी मोटिवेशन है और जैसे कि बताएंगे सर आपको पता चल जाएगा कि किस प्रकार से ये हमारे मोटिवेशन है। बताइए सर कुछ।
धन्यवाद सर आपका। आपको लोगों को तो पता ही होगा कि ये हमारे नीरज सर जो है, जो IQ world के हैं। इन्होंने आप आप लोगों को बहुत सारी रणनीति बताते रहे रहते होंगे। इनकी रणनीति जब है तो हम कुछ बोल नहीं सकते इनकी रणनीति के बारे में, बहुत काफ़ी अच्छा है। लेकिन हम अपने बारे में बताएँगे कि हम क्या थे और कैसे यहाँ आए हैं। मैं अक्टूबर 2017 में सीआरपीएफ में सेलेक्ट हुआ था। सेलेक्ट होने के बाद उस नौकरी में फ़ौज की नौकरी बोलते हैं, मौज में होता है। मैंने तीन साल मौज में निकाल लिया उसमें। <laughs> उसके बाद मौज धीरे धीरे अगर रोज़ रोज़ आपको रसगुल्ला ही दिया जाए खाने के लिए तो आप सोचोगे कि नहीं, ठीक नहीं है, बस मौज ख़त्म हो गई हमारी। और फिर हमारे दोस्त जो हमारे साथ पढ़ते थे वो उसको उन टाइम फ़ौज में नहीं हुआ था, वो धीरे धीरे पढ़ के आगे बढ़ गए। तो मुझे भी लगा कि मुझे पढ़ना है। तो इस तरीके से मैंने पढ़ना शुरू किया यूट्यूब के माध्यम से, लूसेंट, स्पीडी और किरण प्रकाशन के बुक आता है, वही सब पढ़ पढ़ के और ऑनलाइन स्टडी ज़्यादा की किया, क्योंकि मेरा पोस्टिंग श्रीनगर और अनंतनाग जे जे एंड के के दो ज़िले में थे, तो वहाँ पे सारा बुक बार बार मंगाना मतलब पॉसिबल नहीं था। छुट्टी भी नहीं होती फ़ौज में, लिमिट छुट्टी होती थी जो हम अपने एग्ज़ाम के लिए यूज़ किया करते थे। तो उसी से पढ़ के ऑनलाइन जैसे कुमार सर के करंट अफेयर के वीडियो हो गए और हमारे IQ world के रणनीति फॉलो करना हो गया और एक ऑफलाइन सेट चलता था राजकुमार सर का, जो अभी सब इंस्पेक्टर पोस्ट में मैं उनका बहुत बहुत वो, वो कृतज्ञ हूँ। तो छः साल फौज में रहते हुए मैंने इसी प्रकार से तरीके किए, तैयारी किया और आज मैं बिपार्ड में ऑडिटर के पोस्ट पर हूँ और आगे नीरज सर बताएंगे।
आगे सर आप आगे क्या करना चाहते हैं, आगे क्या तैयारी कर रहे हैं अभी?
आगे आगे की तैयारी तो पता ही है कि अब जब फौज में रह के मैंने तैयारी कर लिया, S S C C G L जैसे टफ एग्ज़ाम जो कि नौ लाख छात्रों में दो हज़ार का सिलेक्शन होना होता है, उसमें मैंने तैयारी कर लिया, जबकि वहाँ पे टाइम की पॉजिटिव होती है, मतलब लगभग ना ही टाइम होती है, जैसे बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, पीटी ग्राउंड, मार्का, राहुल काल वगैरह वगैरह के साथ तैयारी करना होता है। तो अब तो टाइम थोड़ा फ्री है, हम सिविल लाइफ में है तो आराम से पढ़ सकते हैं, लाइफ एंजॉय कर सकते हैं। तो मैं एक बार सोच रहा हूँ कि अभी तक तो मैंने B S S C B P S C try नहीं किया, लेकिन सोच रहा हूँ एक बार ट्राई करूँ। वैसे आज तक जो भी एग्ज़ाम मैंने दिया, एन डी ए छोड़ के सारे एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हमने, तो सोच रहा हूँ एक बार बी पी एस सी दूँ और एक बार मैं क्वालिफाई करूँ, क्योंकि हमारा एक मोटिवेशनल वाक्य है, दिल तो ज़िद्दी है और दिल ज़िद्दी है तो सब कुछ संभव है। इसमें लगे रहिए आप लोग भी, आप लोग भी अपना मोटिवेशनल वाक्य बना सकते हैं, कुछ भी अपना भी बना सकते हैं या मेरे वाले वाक्य को फॉलो कर सकते हैं।
जी थैंक यू सर. और एक बात मैं भी कहना चाहूँगा कि फ़ौज में छः साल नौकरी करने के बाद भी B S S C C G L जितना टफ एग्ज़ाम है, उसको इन्होंने क्रैक किया है। तो आप लोगों को भी इनसे कुछ सीखना चाहिए। और आप लोग को तो बस तैयारी करना है तो भी नहीं कर पाते हैं, दिन भर सोते रहते हैं। तो इनसे कुछ सीखिए और आप लोग भी तैयारी करिए। अब हम चलते हैं जेपी सर के पास और ये बहुत ही शेरो शायरी वाले इंसान हैं, <laughs> सबको हंसाते रहते हैं हमेशा। तो आपको इनसे बात करके काफ़ी अच्छा लगेगा और अपना पढ़ाई का रणनीति बताएंगे और काफ़ी कम एज में इन्होंने सीजीएल क्वालिफाई किया है। तो चलिए मिलते हैं जेपी सर से।
धन्यवाद नीरज जी। जैसा कि आपने बताया कि <clears throat> सीजीएल का जो एग्ज़ाम होता है बहुत ही टफ होता है। तो बात रियलिटी में सच है। मेरा ग्रेजुएशन जब इक्कीस दिसंबर में ला दो हज़ार इक्कीस में दिसंबर में कंप्लीट हुआ था, उस समय मैं गाँव में ही प्रॉपर रह करके, न मैंने किसी शहर को मैंने बड़े बड़े संस्थानों में मैंने नहीं गया था। गाँव में ही क्लब के माध्यम से और जो मैंने बेसिक जो नॉलेज लिया था ना, उसके माध्यम से तैयारी किया था। और मेरा जो फोकस था वो प्रॉपर जो है ना, जैसे लूसेंट पढ़ना, एसपीडी पढ़ना, उसके साथ साथ एन सी आर की जो बुक आती थी सिक्स से ट्वेल्थ तक, वो मैंने पूरा कंप्लीट किया था। उस, उसको पढ़ने के बाद मैंने रेगुलर सेट सेट प्रैक्टिस किया था। करीब मैंने वही आठ से दस महीने के आसपास। उसमें शुरू का, शुरू शुरू में तो मुझे काफ़ी कम मार्क्स आते थे। जब मैंने अपनी कमियाँ ढूंढना चालू किया, उसको नोट डाउन कर मतलब किया, तो उसके बाद मैंने उस रणनीति को करीब दो तीन महीने फॉलो फॉलो किया रेगुलर, तो कमियाँ दूर होती गई और मेरे अंदर जो है ना निखार आता गया एक तरह से। तो जब वही अब अपने एग्ज़ाम के टाइम में जो काफ़ी हमें सजेशन मिला उसके लिए, वहीं से तैयारी मैंने शुरू शुरू मतलब की थी। और उसके बाद जो पीटी हुआ, उसके बाद मेंस के लिए मैंने थोड़ा सा खुद को जो है ना पॉजिटिव लोगों के साथ जोड़ा था। मेरे मित्र हैं दीपू कुमार, मैं नाम लेना चाहूँगा, और एक सब इंस्पेक्टर है विक्रांत पांडे जी, भैया हैं, वो भी कुछ मोटिवेशन करते थे। और एक मेरे बड़का बड़का बाबू जो बड़ा बाबू कहते हैं, वो वो भी हमको काफ़ी सपोर्ट किए थे। तो एग्ज़ाम के टाइम में और अपने स्ट्रगल के दिनों में हमेशा आप एक माइंडसेट के साथ तैयारी करिए कि हमेशा पॉजिटिव लोगों के साथ बनाए रखिए। होता क्या है ना कि आपको मतलब आगे बढ़ना मतलब दो दो लोग चाहते हैं और चार लोग पीछे खींचना चाहते हैं। तो आप पॉजिटिव लोगों के साथ बने रहिए और अपने आप को जो है ना अंदर की कमियों को दूर करिए, आपका सक्सेस जो है ना तय है। जैसा कि आप देखें जान रहे हैं कि मात्र हम तेईस वर्ष को उम्र में यहाँ यंगेस्ट समझिए, एक तरह से समझिए कि यंगेस्ट हैं, ऑडिटर ऑडिटर पोस्ट पर सेलेक्ट हुए हैं। और मेरा जो आगे का जो गोल है ना कि CGL 4 आने वाला है, उसमें ASO का पद अगर मुझे मिलता है तो ठीक है, नहीं तो मैं अभी बीपीएससी की तैयारी में जैसे हमारे जो ग्रुप में हैं उनके साथ हम भी कर रहे हैं। और <clears throat> अभी 1275 का जो दरोगा का रिजल्ट आया है उसमें भी मेरा पचासी प्लस मार्क्स आया हुआ है, मेंस भी रिजल्ट आया हुआ है। पर जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि हम लोग ट्रेनिंग में आए हुए हैं बिपार्ड में, तो फिजिकल तो नहीं हो पा रहा है, पर आगे जो कोशिश रहेगी हमारी कि बीपीएससी के थ्रू ही आगे बढ़ा जाए।
हाँ सर, एक चीज़ और आपसे पूछना चाहेंगे कि जैसे सेट सेट लगाते होंगे जब तैयारी करते थे तो सेट में आपको कितना नंबर आता था एवरेज?
एवरेज सर मेरा सर 115 के आसपास रहता था सर, कभी 113 होगा, कभी 118 भी मार्क्स आते थे सर।
कभी एक सौ दस से अंदर भी आए थे कि नहीं?
हाँ, सेट के ऊपर सर डिपेंड करता है सर कि जब होता है ना सर कि कभी-कभी हार्ड सेट आ जाता है तो वहाँ डिमोटिवेट नहीं होने की ज़रूरत होती है सर। वहाँ अपने आप को एनालिसिस करने की ज़रूरत होती है कि हम कितना पानी में हैं। हाँ, तो वैसा नहीं है कि मतलब कम नंबर आए तो एक बार छोड़ देना है कि नहीं अब तो नहीं हो पाएगा मुझसे। तो भीड़ एक तरह से डिसाइड नहीं करती है कि मतलब कि किसको सफलता मिलेगी, वो डिसाइड आपके अंदर की जो क्वालिटी रहती है ना सर, वही डिसाइड करती है।
Thank you sir. इन्होंने एक बहुत ही बहुत ही अच्छी बात कही कि आप लोग जितना हो सके निगेटिव लोगों से दूर रहिए और पॉजिटिव लोगों के साथ रहिए, सफलता आपको निश्चित मिलेगी। अब आगे चलते हैं गोलू सर के पास, जो कि हमारा जो होम डिस्ट्रिक्ट है समस्तीपुर, वहीं के ये भी रहने वाले हैं। तो गोलू सर बताएंगे अभी आप लोगों को अपने बारे में।
और हमारे क्लास मॉनिटर भी है।
और हमारे जो हमारे अभी बिपार्ड में तीन बैच चल रहा है पचास पचास लोगों का, तो हमारा बैच टू है, तो बैच टू के मॉनिटर भी यही हैं और सभी को डिसिप्लिन का पूरा पालन करवाते हैं ये।
धन्यवाद सर। मेरा ग्रेजुएशन 2021 में पूरा हुआ और उसी समय सी जी एल थ्री का नोटिफिकेशन आ गया। उस समय मैंने भर दिया और ये सरकारी नौकरी का जुनून शुरू से ही था। सभी आसपास के भैया सरकारी नौकरी ले रहे थे तो हमारा भी मन था सरकारी नौकरी का। तो फॉर्म भर दिए, पढ़ना शुरू किए। हमने मैथ का मैथ का गगन प्रताप से किया और रीजनिंग का पीयूष बरसाने सर से और जीके जीएस जितना भी है खान सर का सभी फाउंडेशन क्लास किया है और उन्हीं के नोट्स से पढ़ा है और साथ में लूसेंट पढ़ा है और करेंट अफेयर के लिए कुमार गौरव का कुमार गौरव सर का क्लास मॉर्निंग में देखते थे और स्पीडी स्पीडी भी कभी कभी देख लेते थे और सेट रोज़ मारते थे। इसी हिसाब से बार बार हम नोट्स ही पढ़ते थे। एक मेरे मित्र भी है जिनका नाम है रोहन कुमार, हम दोनों साथ में ही पढ़ते थे और नोट्स से रोज़ हम दोनों ले लेते थे टारगेट कि हमें इतना करना है, इतना करना है, हिस्ट्री का इतना तक पढ़ना है, पॉलिटी का इतना तक पढ़ना है। दिन भर पढ़ते थे और रात में हम दोनों एक दूसरे से सुनते थे और उसी समय सेट मारते थे, रोज़ सेट मारते थे। उसमें हमारा एवरेज 120 आता था। इस हिसाब से तैयारी किए और पीटी भी हो गया और मेंस भी हो गया। हमारा ऑडिटर में ज्वाइनिंग हो गया और हमारे दोस्त अभी बीपीएससी में एएसओ है। और मैं स्ट्रेटेजी बताना चाहूँगा कि सबसे पहले आप सिलेबस निकाल के रख, अपने पास रख ले और सिलेबस को एक दो बार अच्छे से देख ले, क्योंकि एग्ज़ाम में जो पूछा जाता है एकदम सिलेबस के हिसाब से ही पूछा जाता है। और जो लिखा है सिलेबस में आप उसको बार बार पढ़ते रहिए, आप ज़रूर सफल होंगे।
अभी आगे क्या तैयारी
आगे अभी अब बीपीएससी और CGL 4 है तो उसका तैयारी करेंगे अब।
Thank you sir.
Thank you.
तो गोलू सर को सुना आप लोगों ने, बहुत ही कम उम्र में इन्होंने सीजीएल क्रैक किया और तैयारी इनकी जो तैयारी की जो रणनीति थी वो बहुत ही सटीक रणनीति थी तैयारी की, एकदम सिलेबस के हिसाब से ये पढ़े थे, तो इनका सिलेक्शन हुआ।
एकदम सिलेबस के हिसाब से वही पढ़ना है, फालतू कुछ नहीं एक्स्ट्रा।
आप लोग भी इनकी रणनीति को अपना सकते हैं, सटीक रणनीति है, कुछ जो पढ़ना है बस वही पढ़ना है, ज़्यादा आप लोग महासागर में नहीं घूमना है, जितना पढ़ना है उतना ही करना है। तो अब चलते हैं, रवि सर हैं मेरे सामने, और जैसा कि ये हमारे होम डिस्ट्रिक्ट के थे राहुल गोलू सर, और रवि सर जो हैं वो जहाँ हमारा पोस्टिंग था पंचायत सचिव में अररिया ज़िला, वहाँ के हैं। तो रवि सर से जानेंगे ये तैयारी कैसे किए थे।
धन्यवाद नीरज जी, आपके चैनल के माध्यम से सभी लोगों से जुड़ने का मौका मिला। तो हम लोग सीधे आते हैं, अपने जर्नी को शेयर करते हैं ताकि आपका जर्नी आसान हो सके, सुलझा हुआ रहे। तो सीधे बात करते हैं, जैसे कि जेपी सर, गोलू सर ने बताया, हम लोग सब सब सेम ही उम्र के, मतलब कि एकदम फ्रेशर टाइप से हैं। और मेरा रेलवे में और बिहार एसआई में ये सब में रिजल्ट है। और मैंने पहला पोस्टिंग, पहला ज्वाइनिंग ऑडिटर पे ही किया है। तो सीधे हम स्ट्रेटजी का बात करते हैं। तो सर ने जैसे बताया कि सभी लोगों ने बताया सब बुक लिस्ट और स्ट्रेटजी, तो उसमें हम कुछ ऐड करना चाहेंगे। जैसे साइंस के लिए स्पीडी का, रेलवे का जो साइंस आता है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी मदद उससे मिलता है। और मैथ के लिए जैसे बिहार अभी इंटर स्तरीय और CGL 4 का जो तैयारी करते हैं उनके लिए एक किरण पब्लिकेशन का बुक आता है मैथ रीजनिंग का, वो काफ़ी हेल्पफुल है। और तीसरा बात कि जैसे कि जेपी सर ने बताया कि एनसीईआरटी के लिए तो सबका अपना अपना चॉइस होता है, मगर एनसीईआरटी में हम एक जोर देना चाहेंगे कि ज्योग्राफी आप ज़रूर कीजिए, उसका बहुत बहुत उससे मदद मिलेगा। आप जब एग्ज़ाम हॉल में बैठिएगा तब उसका आपको फ़ायदा नज़र आएगा। और उसके बाद टेस्ट का तो सभी लोग जानते हैं कि टेस्ट देना चाहिए, और मेरा भी यही है कि टेस्ट देना चाहिए, मगर उसमें है कि आप एनालिसिस कीजिए, बहुत बढ़िया से कीजिए, और टेस्ट के नंबर से हताश नहीं होइए। टेस्ट मेरा जैसे अस्सी नब्बे से स्टार्ट हुआ और कभी कम बेसी, तो उसे बस हाँ बस दिमाग में रखना है कि हाँ कुछ सीखने को मिला, क्या गलती हो रहा है। और जेपी सर ने बताया था कि आसान क्वेश्चन गलती नहीं करना है, तो उस पर ध्यान रखना है। टेस्ट से यही चीज़ सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। और बाकी सब तो सर बताया है। और डिमोटिवेट नहीं होना है, जर्नी में अप डाउन आता है और उसी से मजबूती मिलता है। सबके लिए, सबके जीवन में अलग अलग परेशानी हो सकती है और सब, सबके साथ कुछ ना, अभी हम लोग सारे लोग हैं तो सबका अपना अपना एक अलग कहानी है। हम लोग सब एक जगह हैं तो सबका है कि सब एक ही जगह है, मगर सबका पहुंचने का तरीका, रास्ता, कठिनाई अलग अलग है। और कहिए सर।
तो एक चीज़ और जानना चाहेंगे सर, आपका मीडियम कौन सा था, हिंदी था या इंग्लिश था?
हाँ देखिए, इस पे ध्यान से निकल गया कि मेरा बैकग्राउंड इंग्लिश मीडियम का रहा है, तो जैसे सीजीएल का जब मैं प्रिपरेशन कर रहा था तो मुझे कुछ परेशानियां आई, जैसे साइंस इंग्लिश में, हिंदी में मुझे नहीं, थोड़ा दिक्कत होती है, तो उसके लिए साइंस का क्या टेक्स्ट बुक से हम टेस्ट दे लिया करते थे। और जो भी आपको दिक्कत हो, अगर जिस मीडियम में जैसे कि जीएस नहीं हो रहा है तो आप वहाँ से मदद ले लीजिए। आप बहाना बनाने से काम नहीं चलेगा, आपको तरीका ढूंढना पड़ेगा कि हम अगर यहाँ पे हमको ये परेशानी हो रहा है, मीडियम का हो रहा है, तो आप मीडियम के लिए उसके लिए उस सब्जेक्ट का आप तलाश कीजिए, क्योंकि सीजीएल को लेकर, बिहार सीजीएल को लेकर थोड़ा बुक इंग्लिश माध्यम में कम अवेलेबल है, तो आप अपने अकॉर्डिंग उसके हिसाब से कर लीजिए, टेक्स्ट बुक का मदद लीजिए। और
सेट प्रैक्टिस मतलब सेट कोई इंग्लिश मीडियम का उपलब्ध है मार्केट में?
हाँ, अ, उस समय जब तक हम तैयारी कर रहे थे तब तक तो नहीं था, तो हाँ टेक्स्ट बुक से और थोड़ा बहुत हिंदी मीडियम भी समझ लेते थे, तो अब तो आ गए हैं तो करना ही है।
टेक्स्ट बुक से देते थे।
जैसे बताए सर कि जिद्दी, वो जिद्दीपन आ गया तो आपको रास्ता ढूंढ लेना है कि कैसे उसको पाना है। तो इंग्लिश मीडियम के लिए यही मेरा स्टडी। और जैसे कि उसमें मैथ, अगर मैथ रीजनिंग का आप बात करें टेक्स्ट बुक पे, तो हम एमटीएस और जीडी ये एग्ज़ाम देना नहीं था हमको, बट सीजीएल के हिसाब से बहुत रेलिवेंट था सर, तो वहाँ से इंग्लिश मीडियम हमको इजीली अवेलेबल था, तो हम वहाँ से दिया करते थे।
Okay sir, thank you sir. अब चलते हैं हमारे सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड राहुल सर के पास, और ये अपने बारे में बताएंगे कि इनका सर्विस, जैसा कि हमको पता है कि लगभग बारह साल की सर्विस करने के बाद अभी सीजीएल क्रैक किए हैं। तो राहुल सर अपने बारे में ज़्यादा अच्छे से बताएंगे। बताइए सर।
सबसे पहले मैं नीरज सर को बहुत बहुत बधाई, जो इन्होंने IQ world channel पर मुझे दो शब्द कहने का मौका दिया। मेरा नाम राहुल कुमार है, शेखपुरा ज़िला के रहने वाले हैं। मैंने अपनी पढ़ाई 2008 में मैट्रिक इस्लामिया उच्च विद्यालय से की है। 2010 में रामाधीन महाविद्यालय शेखपुरा से इंटर पास किए और मेरा स्नातक M B H college Bihar Sharif से हुआ। उसके बाद मैंने अपना कंपटीशन की शुरुआत प्रज्ञा पुस्तकालय शेखपुरा से किया। मुझे कंपटीशन के बारे में कोई जानकारी नहीं था, क्या होता है कंपटीशन नहीं होता है, बस इतना जानते थे कि लाइब्रेरी जाना है और सेट बनाना है। ना हम मैथ कहीं, मैथ का ट्यूशन कहीं पढ़े हैं, ना रीजनिंग का पढ़े हैं, सिर्फ और सिर्फ जीके पढ़ने के लिए शाम में जाते थे और सुबह सुबह सेट प्रैक्टिस होता था। मैं अब तक ग्यारह फॉर्म भरे हैं, जिसमें मुझे हर फॉर्म में सफलता मिली है, लेकिन लास्ट में मेरिट से सात बार कटे हैं और चार में मुझे सफलता हासिल हुआ है। पहला ग्रुप डी, दूसरा टेक्नीशियन। उस समय टेक्नीशियन, जिस समय टेक्नीशियन का एग्ज़ाम एक ही परीक्षा होता था, उस समय इंटर पास पर निकला था जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है। उसके बाद मैं बीएमपी पाँच पटना में कांस्टेबल पद पर नियुक्त हुआ। उसके बाद BSSC CGL तीन में अपना योगदान अंकेक्षण निदेशालय वित्त विभाग बिहार पटना में दिया हूँ। बीएमपी पाँच पटना में मेरा कांस्टेबल संख्या जीरो दो है और मैं तो हताश हो गया था, कारण कि 2016 में मेरा एनटीपीसी ग्रेजुएशन लेवल का जो था उसमें मेरा मेरिट नहीं बना। 2017 में झारखंड दरोगा मेरा पैर फ्रैक्चर हो गया तो दौड़ नहीं पाए। 2019 में 1717 मेरा मेंस नहीं हो पाया और 2020 में 2446 पोस्ट दरोगा के लिए गेट पास मिला, लेकिन मेरिट नहीं बन पाया। उसमें मेरा पॉइंट दो नंबर से नीचे रह गया था। और 2022 में मेरा 2213 पोस्ट के लिए बिहार दरोगा वैकेंसी निकला था, उसमें भी मुझे मेरा मेरिट नहीं बन पाया था। और 2019 में शायद एनटीपीसी का बहाली निकला था, तो हम टाइपिंग वाइपिंग जानते नहीं हैं, आज तक आज तक कंप्यूटर सीखवे नहीं किए हैं, तो टाइपिंग नहीं जानते हैं, तो मैं टाइपिंग देने के लिए नहीं गया था। पीएम मॉल के नज़दीक मेरा टाइपिंग टेस्ट था तो मैं नहीं दिया। आज तक जहाँ तक मुझे याद है कि मैं ग्यारह फॉर्म भरे हैं, जिसमें चार में मुझे सफलता हासिल हुआ है और सात में असफल रहे हैं। और असफल असफल होने के बावजूद भी मेरे हवलदार सत्ताईस शाहनवाज खां बीएमपी पाँच पटना में कार्यरत हेड कांस्टेबल एवं सिपाही सात सौ एक रणविजय कुमार, जो कि डॉक्टर साहब के नाम से प्रसिद्ध हैं, हवलदार श्री कृष्ण दुबे, संजय सिंह, इन्होंने ही मुझे कहा कि राहुल इतना बार तुम असफल हो रहे हैं, एक बार और चांस लगाओ B S S C three B S S C C G L three में। तो कहे ठीक है सर। तो मैं अपना पढ़ाई मैथ, रीजनिंग और जीके और कुमार गौरव सर का करंट अफेयर्स देखते थे और सेट प्रैक्टिस करते थे। और जहाँ तक की बात रही तो ड्यूटी भी तो करना है दस घंटा, कारण कि ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। हम तो अपना परिचय भी दे रहे हैं कि मैं बीएमपी पाँच, जिनका नाम बदलकर बीबी सापू पाँच पटना में कांस्टेबल संख्या जीरो दो था मेरा। तो मेहनत तो करना ही पड़ेगा, बिना मेहनत के तो कुछ हासिल हो नहीं सकता है। और जहाँ तक की बात रही, मेरा शादी भी हो चुका है पाँच साल पूर्व, मेरे बच्चे भी हैं, तो परिवार को टाइम देना, उसके बाद दस घंटा ड्यूटी भी करना, उसके बाद जो समय मिलता था मैं अपना ध्यान पढ़ाई पर देता था। मेहनत तो करना ही पड़ेगा दोस्तों।
राहुल सर, मैं कहना अभी पूछना चाहूँगा कुछ कि अभी अब आप इतने हम लोग के हम लोग के लिए भी आप मोटिवेशन की तरह हैं, तो अब आप आगे क्या करना चाहेंगे? या आपका ये लास्ट है या फिर अभी और अब अभी आप में, क्योंकि सर मनुष्य की इच्छाएं कभी ख़त्म नहीं होती है, तो आपके अंदर भी होगी कि अभी कुछ और है या यहाँ तक अंत है?
तो मेरा अभी सबसे पहले इच्छा है कि मैं यहाँ ट्रेनिंग समाप्त कर लूँ। ट्रेनिंग समाप्त करने के बाद हम शादी किए तो कहीं घूमने के लिए नहीं गए हैं, तो सबसे पहले मैं एक दो महीना कहीं घूमने के लिए निकलेंगे आज तक अपने पत्नी और बच्चों के साथ।
यहीं पे एक बात कहेंगे कि बैलेंस ज़रूरी है जीवन में।
और
सही
हर
और B S S C C G L three में जितने भी सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं, शायद मुझे पूर्ण रूप तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन भरोसा है कि सबसे ज़्यादा जॉब में सीनियर मैं ही हूँगा।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
हंड्रेड परसेंट।
जॉब में, और उम्र के मामले में नहीं, उम्र में हमसे बहुत सारे बड़े हैं, लेकिन जॉब में शायद आशा है कि सीनियर सबसे ज़्यादा मैं ही होऊंगा।
दिल तो बच्चा है जी।
और इसके लिए नीरज सर को बहुत बहुत बधाई, जो इन्होंने IQ world channel पर मुझे दो शब्द कहने का मौका दिए। धन्यवाद सर।
धन्यवाद सर। राहुल सर को आपने सुना और हम तो इनके बारे में जानते हैं पहले से ही, और ये हमारे अपने I Q world YouTube channel के माध्यम से ही हम लोग से जुड़ पाए थे। राहुल, मैं नंबर डाला था यूट्यूब पर, तो उसके बाद राहुल सर ने मुझे कॉल किया था कि इनका भी सिलेक्शन हुआ है, तो मेरी बात हुई थी इनसे, तो उसके बाद से हम लोग बात करने लगे और जान पहचान फिर बढ़ी।
जी सही बात है।
तो आज का यहीं पर
एक मिनट, मैं थोड़ा सा दो वर्ड कहना चाहूँगा उनके मोटिवेशन के लिए कि
जेपी सर थोड़ा आप लोगों को मोटिवेट करना चाहेंगे, दो शब्द कहना चाहेंगे।
<clears throat> तो मैं जो भी CGL 4 की तैयारी कर रहे हैं कैंडिडेट, मेरे साथी मेरे छोटे भाई ही आए होंगे, और जो एसएससी जो आया हुआ है इंटर स्तरीय, वो जो तैयारी कर रहे हैं, तो हौसला नहीं हारें। अभी आपके जो है ना, आपके माँ बाप की सारी जो है ना उम्मीदें आप पर टिकी हुई हैं। अगर आप अभी मेहनत करिएगा तो आपका जो भविष्य जो है ना उज्जवल हो जाएगा। तो मैं दो शब्द कहना चाहूँगा कि आज छोटा है कल बड़ा मिलेंगे, कि आज छोटा है कल बड़ा मिलेंगे, आज अड़े हुए हैं तो कल खड़ा मिलेंगे। तुम मेहनत तुम मेहनत का ग्राफ मत पूछ हमसे, कि तुम मेहनत का ग्राफ मत पूछ हमसे, आज जल रहे हैं तो कल उजा चमकता हुआ सितारा भी मिलेंगे। तो धन्यवाद नीरज सर।
इस इंटरव्यू के सोचकर आप लोग मत सोचना कि बस आपका जवाब नहीं मिल पाया या मिल पाया, जो भी हो। हमारे साथ नीरज सर 28 मई तक है, हम इनके साथ 28 मई तक है। हम अगले बार वीडियो के माध्यम से नहीं, लाइव आकर आपके सवाल का लाइव जवाब देंगे। और आपका जो भी सवाल मैंने पढ़ा था, नीरज सर जैसे हमारे रूम पार्टनर है यहाँ पे और हम साथ में बैठते हैं, <laughs> तो थोड़ा सा हम मैं मेरा वो नियति है फौज में मस्ती करने का, तो हम मस्ती करते रहते हैं। ये थोड़ा बोलते हैं कि आपका वो लक्षण वक्षण ठीक नहीं है।
तो सच में मेरा लक्षण ठीक नहीं है, मेरे पास कोई वो अलग तरीका है क्योंकि हम सोशल नहीं है। तो हमने क्वेश्चन पढ़े थे, आपके सवाल पढ़े थे, जो अभी सबका परिचय लेना था। इस इस, इस मतलब प्रक्रिया में आपका जवाब नहीं दे पाए बहुत सारे। इसके लिए हम लाइव आएंगे, आपके सवाल नोट करेंगे और उसका सबका जवाब देंगे नीरज सर के साथ मिलके।
जो भी क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में डालिए, आप लोग देखिए।
और जितने भी साथी लोग देख रहे हैं वो IQ WORLD को जब आ, मतलब बहुत ही ज़्यादा शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, ताकि जो भी आपका जो है ना इनका भी चैनल को ग्रोथ हो। आ, हम लोगों की तरफ से जो जितना भी बन सकेगा सजेशन हो, जो भी हो, एक तरह से सजेशन ही मानिएगा, सलाह ही मानिएगा, जितना हो सकेगा हम लोगों की तरफ से आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए हम लोग रेडी हैं। क्यों सर, है ना?
और हम मिलेंगे तो यही मिलेंगे।
और सर CGL 4 और इंटर लेवल जो जॉब में नहीं है उनके लिए जॉब, और जो बिहार से बाहर है बिहार लौटने का सबसे बड़ा मौका है,
सुनहरा मौका।
सुनहरा, उससे बाहर कोई
सुनहरा मौका है।
सुनहरा मौका।
मौका बिहार में सर जॉब नहीं होता है। सीजीएल से बिहार का जो अपना सर जड़, एक, एक कहा जाता है ना सर कि जड़ और जमीन से कभी दूर नहीं होना चाहिए। तो जननी और जन्मभूमि का सेवा करने का सर मौका जो है सर बार बार नहीं मिलता है। तो सर जन्म हमारा बिहार में सर हुआ है और जन्मभूमि हमारा सर बिहार है, जननी भी हमारा यहाँ माता जो है हमारी वो बिहार की है। तो सर सेवा करने का अगर दोनों का एक साथ अगर मौका मिल जाए ना सर, तो एक तरह से स्वर्ग है सर।
बिल्कुल बिल्कुल सर। तो सभी सर को बहुत बहुत धन्यवाद कि इतना टाइम दिया आप लोगों के लिए। और जैसा कि जितेंद्र सर ने बताया कि हम लोग अब ऑनलाइन भी लाइव के माध्यम से आप लोगों का सवाल लेंगे, क्योंकि आज ढेर सारा सवाल था, उसमें प्रश्न था, सभी का डाउट था, जो कि आज लगभग कुछ कुछ हुआ है और बहुत कुछ नहीं भी हुआ है। तो कब आगे लाइव आना है हम आपको सूचित कर देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। आप लोग
लेकिन मिलेंगे तो IQ WORLD पर ही मिलेंगे।
हाँ, IQ WORLD पे ही मिलेंगे। और जितेंद्र सर हमारे रूम पार्टनर भी हैं और हम पहली बार अपने लाइफ में किसी फौज के साथ <laughs> रूम, रूम में पार्टनर हैं। हमें भी अच्छा लग रहा है, काफ़ी सेफ फील कर रहे हैं। तो हाँ, पूरा <laughs> खुश मिजाज आदमी है एकदम, कोई दिक्कत नहीं है इनसे हम लोग को।
हैप्पी माइंड आदमी है, हैप्पी माइंड पूरे।
और बहुत ही अच्छे हैं, बहुत दिल के बहुत साफ़ इंसान हैं। जो भी होता है मुंह पे बोलते हैं, छुपा के कुछ भी नहीं रखते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पढ़ाई कीजिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, ठीक है। Bye bye, good night,
Bye bye.
जय हिंद सर।
जय हिंद, जय हिंद।
जय हिंद, जय हिंद, जय बिहार।